Hello guys, welcome back to my channel. मैं आपकी Nisha sikdar. आप सब कैसे हो? I hope आप सब अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए बहुत ज़्यादा healthy and tasty recipe. आज मैं आपको बताऊंगी कि घर पे बैठे बैठे आप आटा नूडल कैसे बनाएं जो खाने में बहुत ज़्यादा यम्मी लगता है। बिना स्किप करे वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। चलो फिर देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। Let's move on video. सबसे पहले नूडल्स बनाने के लिए हमें उसका डो रेडी करना है। उसके लिए मैं एक बाउल में एक कटोरी आटा लूँगी, स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा ऑयल और इसको कर लेंगे बहुत अच्छे से मिक्स। ये देखिए मैंने मिक्स कर लिया। अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक हार्ड सा डो रेडी कर लूँगी। जितना हो सके उतना हार्ड डो रेडी करना, हमें बिल्कुल सॉफ्ट डो नहीं चाहिए, क्योंकि जब हम इसको पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए देंगे तो ये सॉफ्ट हो जाएगी। ये देखिए हमारा हार्ड सा डो रेडी हो चुका है। अब मैं डो को पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख दूंगी। ये देखिए पंद्रह मिनट हो चुका है और हमारा डो है वो बिल्कुल परफेक्टली रेडी हो चुका है। अब मैं आटे को एक बार और अच्छे से मसल लूँगी। अब मैं इस डो में से थोड़ा सा पोर्शन लूँगी और उसका अच्छा सा एक लुई बना लूँगी। अब मैं इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा स्प्रेड कर लूँगी। अब मैं इसको बेल लूँगी। हमें ना ही ज़्यादा पतला बेलना है ना ही ज़्यादा मोटा। ये देखिए मैंने बेल लिया है। अब मैं इसके ऊपर थोड़ा सा आटा छिड़क लूँगी और इसको अच्छे से फैला दूँगी, जिससे कि हमारे नूडल्स एक दूसरे से चिपकेंगे नहीं। अब मैं एक चाकू की मदद से इसको कट कर लूँगी। मैं इसको लंबा लंबा काट रही हूँ जिससे कि हमारे नूडल्स होते हैं। ये देखिए मैंने इसको स्ट्रिप वाइज इसको कट कर लिया है। अब मैं इसको उठाकर दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, ये देखिए जो हमारे नूडल्स वो कितनी बढ़िया लग रही है, ये एक दूसरे से चिपक भी नहीं रही है। अब हम ऐसे ही बाकी नूडल्स भी रेडी कर लेंगे। ये देखिए मैंने सारे नूडल्स को रेडी कर लिया है। चलो फिर इसको अब बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम नूडल्स को बॉईल करेंगे। उसके लिए मैंने एक कढ़ाई में पानी डाल के इसको गर्म करने के लिए रख दिया है। ये देखिए जो पानी गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक डालूंगी और थोड़ा सा तेल, जिससे कि हमारे नूडल्स बॉईल होने के बाद एक दूसरे से चिपकेगी नहीं। ये देखिए जो हमारा पानी वो काफ़ी गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें नूडल्स को डाल दूंगी। अब मैं नूडल्स को तीन से चार मिनट तक ढककर इसको बॉईल होने के लिए रख दूंगी। इससे ज़्यादा हमें बॉईल नहीं करना, ना तो ये गल जाएगी। ये देखिए तीन से चार मिनट हो चुका है। अब ढक्कन खोल के इसको एक बार चेक कर लेते हैं। ये देखिए जो हमारे नूडल्स है वो अच्छे से बॉईल हो चुका है। ये थोड़ा बहुत हार्ड भी हो चुका है जैसा कि हमें चाहिए था। अब मैं नूडल्स को पानी में से अलग कर दूंगी। अब मैं एक फ्राई पैन ले रही हूँ, उसमें मैं थोड़ा सा तेल डाल दूंगी और इसको गर्म होने के लिए रख दूंगी। ये देखिए हमारा जो तेल है वो गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें कटे हुए प्याज डाल दूंगी। हमें प्याज को ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, हमें इसको बस हल्का हल्का फ्राई करना है। ये देखिए जो हमारा प्याज है वो हल्का हल्का फ्राई हो चुका है। अब मैं इसमें कटी हुई शिमला मिर्च डाल दूंगी।
बारीक कटे हुए टमाटर, हमें टमाटर को लंबे लंबे पीसेस में ही काटने हैं। और एक बारीक कटी हुई onion stick, जिसको हम प्याज की कलियाँ बोलते हैं। आप चाहे तो अपने मनपसंद के और भी वेजिटेबल्स ऐड कर सकते हैं। अब मैं इन सारे वेजिटेबल्स को अच्छे से फ्राई कर लूँगी। हमें ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, हमें बिल्कुल लाइटली फ्राई करना है। हमें उतना फ्राई करना है जिससे कि हमारा जो सब्जियों का कच्चापन है वो हट जाए। अब मैं वेजिटेबल्स को टू मिनट्स के लिए कवर करके रख दूँगी, जिससे कि जो हमारा लास्ट में एडेड वेजिटेबल्स है वो हल्का हल्का गल जाए। ये देखिए दो मिनट हो चुका है, मैं इसका ढक्कन खोलकर दिखाती हूँ आपको। ये देखिए जो हमारे वेजिटेबल्स है वो फ्राई हो चुके हैं। अब इसके अंदर हम सॉसेस और मसाला भी डाल देंगे। सबसे पहले स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा हल्दी powder, half tablespoon chilli flakes, आप चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। एक टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर। अब इन सारे मसालों को मैं एक बार वेजिटेबल के साथ बहुत अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अब मैं इसके अंदर सॉसेस डालूँगी। एक टेबल स्पून के बराबर मैं चिली सॉस डाल रही हूँ। आप चाहे तो कोई सा भी सॉस इस्तेमाल कर सकते हैं। एक टेबल स्पून सोया सॉस, एक टेबल स्पून vinegar. अब मैं इन सारे इंग्रेडिएंट को बहुत अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ये देखिए मैंने सारे इंग्रेडिएंट को बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है और मिक्स करते करते ये अच्छे से फ्राई भी हो चुकी है। अब मैं इसके अंदर हमारे बॉईल करे हुए सारे नूडल्स डाल दूँगी। अब मैं नूडल को मसाले के साथ बहुत अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ये देखिए मैंने बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसको हमें एक दो मिनट तक ऐसे ही फ्राई करना है। ये देखिए जो हमारे नूडल्स है उसको मैंने फ्राई कर लिया। इसका कलर देखिए कितना प्यारा आया है। ये हमारे यमी यमी नूडल्स रेडी हो चुका है। अब मैं आपको इसको सर्व करके दिखाती हूँ। ये देखिए जो हमारे नूडल्स है कितने बढ़िया लग रहे हैं और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगता है, सच बोल रही हूँ आपको। अगर आपने इसको एक बार घर पे बना लिया तो आप बाहर के नूडल्स खाना भूल जाएंगे, क्योंकि ये खाने में बहुत ही ज़्यादा यम्मी एंड टेस्टी लगता है। आप इसको घर पे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपको मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगी तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख कर ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। और आप अगर मेरे चैनल में न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नीचे बेल आइकन को क्लिक जरूर करना, जिससे आपको मेरे लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। इसी के साथ आज की रेसिपी ख़त्म होती है। Thanks for watching guys, love you, bye, see you soon on my next video. तब तक के लिए बाय बाय।